मैं जाऊँगा अनिल जी के पास जाऊँ जाऊँगा। अनिल जी, जो बात हम लोग कर रहे हैं कि वो केवल चेहरे देखकर या समाज देखकर या एक विशेष समुदाय को देखकर जो चलने की बात है बुलडोजर, या विरोधियों को कुचलने की बात है। अरुण जी निश्चित तौर पर कह रहे हैं कि उम्मीद है एक अच्छा फैसला आना चाहिए और उस पर कहीं ना कहीं रोक लगना चाहिए, लेकिन जो पिछला लगातार कहीं ना कहीं कोर्ट्स में ये बात तो उठी है, लेकिन सिलसिला जारी है और ये लोग कुछ ना कुछ रास्ते निकाल लिया करते हैं कि कैसे हमें एक समुदाय विशेष या जो हमारे विरोधी हैं उनको कुचलना है, उन्हें किसी तरीके से नेस्ता नाबूद करना है। तो ये जो टिप्पणियाँ हैं, क्या आप इससे लेकर खासकर uttar pradesh में जो स्थितियाँ हैं बाबा, और एक और चीज मैं स्मरण करना चाहूँगा दर्शकों को भी, और ये जो बुलडोजर है, बुलडोजर तो मध्य प्रदेश में 1992 में शुरुआत हुई थी, 90 से 92 के दौर में वो बाबूलाल गौर जो थे वो बुलडोजर मंत्री के तौर पर बड़े ख्यात हुए, लेकिन उन लोगों ने उस दौर में कार्रवाइयाँ ऐसी नहीं की थी, इन पर इतनी उंगली उठी हो, बहुत एक सिलसिला बनाकर या एक न्याय संगत बहुत सारी चीजें हुई थी, एक कंसेंसस बनाया गया था, एक उसके बाद सारी चीजें होती। लेकिन अब तो यह है कि आप जाइए और तोड़ दीजिए। ये जो बुलडोजर है इसको वो लोग नहीं दिखते जो कहीं ना कहीं सत्तारूढ़ दल के लिए उनको सूट करते हैं, उन पर नहीं जाता है। आपकी टिप्पणी अनिल जी।
देखिए क्या है, मुझको मुझको बोल रहे हैं कि अनिल
संजीव जी, जैसा आपने कहा,
मैं अनिल रॉयल Anil Royal जी से पूछ लेता हूं, फिर मैं आपके पास।
जी उनको अनिल।
जी।
संजीव जी जैसा आपने भी कहा, अरुण जी ने भी कहा, दरअसल बुलडोजर अब केवल मुसलमानों का को दिमाग दुरुस्त करने का प्रतीक है। और भारतीय जनता पार्टी में योगी जी के जब से हिंदू चेहरे को मान्यता मिल रही है और देश भर में वो हिंदू हृदय सम्राट के रूप में बढ़ रहे हैं, तो भाजपा के अन्य मुख्यमंत्रियों में भी प्रतिस्पर्धा बढ़ी है कि हम योगी से बड़े हिंदू चेहरे बने। हाँ, हेमंत विश्वकर्मा रोज कुछ ना, हेमंत विश्व शर्मा जी है रोज कुछ ना कुछ ऐसे बयान देते हैं। और मोहन यादव जी यादव के नाम पर मुख्यमंत्री बनाए गए थे, ये यादव में कुछ नहीं कर पाए तो अब वो हिंदू बड़े बनना चाहते हैं, इसलिए कह रहे हैं कि देश में रहना है, राम को और कृष्ण को मानना होगा। कोई शिव जी को मान ले, कोई बजरंग बली को मान ले, कोई वाहे गुरु को मान ले, कोई अल्लाह को मान ले, क्या वो इस देश में नहीं रह सकता? क्या बचकाने बयान ये नेता दे रहे हैं। दरअसल एक होड़ लग गई है भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्रियों में अपने आप को बड़ा हिंदू सिद्ध करने की कि मैं कट्टर हिंदू हूं, और देश के संविधान के लिए सबसे दुर्भाग्य की चीज है। आज सुप्रीम कोर्ट को बधाई कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि निश्चित रूप से यह गलत है, इस पर रोक लगनी चाहिए। मेरा अनुरोध सुप्रीम कोर्ट से यह है कि 17 तारीख को जब सुप्रीम कोर्ट कोई निर्णय करे तो ये और तय कर दे कि जहां जहां बुलडोजर से बिल्डिंगें ध्वस्त की गई हैं, हमने माना प्रशासन ने सही की, हमने माना कि कानून सही हुआ, जिसके कार्यकाल में जिस बीसी के उपाध्यक्ष के, जिस डीएम के, जिस जेई के, जिस एई के कार्यकाल में एमडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के बनी है, उनको भी सस्पेंड कर देना चाहिए।
आज होता क्या है, विकास प्राधिकरण को पैसे दीजिए न दीजिए, आप कुछ भी छोटा सा घर भी बनाने लगेंगे तो विकास प्राधिकरण की टीम आपके यहाँ, उनका एक प्राइवेट आदमी घूमता हुआ आ जाएगा कि संजीव जी आप ये कमरा बना रहे हो, ये छत डाल रहे हो, इसके पैसे दो नहीं तो रोक दिया जाएगा। आप पैसे नहीं देंगे तो रोक दिया जाएगा, चाहे सही हो चाहे गलत हो, पैसे देंगे बन जाएगा, आपको नक्शे की जरूरत नहीं है। मेरा अनुरोध सुप्रीम कोर्ट से यह है कि सत्रह तारीख को जब फैसला करे तो यह भी फैसला कर दे कि अगर यूपी सरकार या मध्य प्रदेश सरकार इसको जस्टिफाई करती है कि हमने सही कार्रवाई की, तो उनके खिलाफ कार्रवाई कर दे, उन अफसरों के खिलाफ जिनके समय में वो बिल्डिंगों का निर्माण हुआ था। अगर बाद के अफसरों कर दे तो लंबी हो जाएगी, लेकिन जिनके समय में निर्माण हुआ, जिनकी जिम्मेदारी थी, उनके, उनको सस्पेंड करे, उनसे उसको राजस्व वसूली करी जाए, तो दिमाग दुरुस्त अफसरों के हो जाएंगे जो सत्ता के इशारे पर अत्याचार कर रहे हैं। दरअसल मुसलमान के पास बुलडोजर चलाना, या uttar pradesh में मुसलमान के साथ साथ यादव भी है, यादव दिखता है, मुसलमान दिखता है, कहीं कहीं दलित भी दिखता है, लेकिन ठाकुर साहब है नहीं दिखेंगे, कोई अन्य है नहीं दिखेंगे। बनारस में लड़कियों के साथ अत्याचार करने वाले भाजपा के तीन छात्र हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, गायब रहेंगे। और मुसलमान है वो नवाब होगा तो उसके लिए तुरंत बुलडोजर होगा। अभी लखनऊ की एक घटना संजीव जी याद होगी, अट्ठारह लोगों ने लड़की को छेड़छाड़ की थी लखनऊ में।
जी।
मुख्यमंत्री जी ने बड़े ताव से कहा कि मेरे पास उसके नाम है। एक मुसलमान एक यादव जब अगला देखा कि ठाकुर साहब है, ब्राह्मण है, बनिया है, तेली है, तो उनकी जबान रुकी, दो के बाद सोलह के नाम नहीं पड़े। दुर्भाग्य इस देश में सत्ता की शपथ की, संविधान की शपथ लेते हैं और उसके बाद ये देख रहा है कि मुसलमान और यादव अपराधी है, बाकी कोई अपराधी कोई हो, किसी ने मां बहन बेटी के साथ दुराचार किया है, उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। पर मेरे देश का संविधान ये कहता है कि दस दोषी बच जाए, निर्दोष को सजा ना मिले। आप तुरंत अगले दिन ही पॉलिटिकल मूवमेंट बना देते हैं, मुख्यमंत्री निर्णय करते हैं कि शहजाद पर बुलडोजर चला दिया जाएगा। मुख्यमंत्री कौन? न्यायपालिका के बॉस है, उसको अधिकार होना चाहिए वो जस्टिफाई करे, वो अपने कागज दिखाए। अगर थोड़ा बहुत फालतू है तो कंपाउंड किया जा सकता है, ये सब होना चाहिए। लेकिन जिस ढंग से चल रहा है ये दुर्भाग्यपूर्ण है और ये आने वाले समय के लिए और घातक होगा। एक वर्ग विशेष को टारगेट किया जा रहा है, एक जाति विशेष को uttar pradesh में टारगेट किया जा रहा है। जब कभी सत्ता परिवर्तन होगा तो इसका खामियाजा पूरे सत्ता को भुगतना पड़ेगा, पूरे समाज को भुगतना पड़ेगा। दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। संजीव जी।
बिल्कुल, क्या कहिएगा Anil Royal साहब, जो अभी अरुण जी कह रहे हैं, उन्होंने बहुत स्पष्ट तौर पे कहा कि ये केवल जो एक सिलसिला कर दिया गया है, छेड़ दिया गया है कि हमको एक जाति विशेष को या एक किसी को छेड़ना और साथ-साथ हमें इसका इस्तेमाल अपने विरोधियों को ठिकाने पे लगाने पे करना है, और ये जब शुरू हो गया है तो अब ये देश भर में इसी तरीके का है, तो इसलिए एक बहुत ठोस किस्म का वर्डिक्ट चाहिए। आपकी टिप्पणी।
संजीव जी बिल्कुल सही कह रहे हैं अरुण जी। निश्चित रूप से Akhilesh Yadav ने जब ये बुलडोजर शुरू हुआ तो कहा था मुख्यमंत्री का लखनऊ का आवास भी अवैध बना हुआ है। आप हर जिले में डीएमएसपी का देखेंगे तो नया डीएमएसपी आता है, कहीं वो अपना एक नया कमरा बनाता है, कहीं पोर्च बनाता है, कहीं पार्किंग बनाता है, चेंज होता रहता है, जो कहीं नक्शा पास नहीं होता है। हर जिले में, पूरे देश भर के हर जिले में देखिए जो संस्कृति अब बनाई जा रही है, ये बेसिकली तमिलनाडु में तो मिलती थी। करुणानिधि आते थे तो जयललिता के यहाँ बदतमीजियां होती थी, जयललिता आती थी करुणानिधि को उठाकर पुलिस बदतमीजी करती थी। धीरे धीरे पूरे देश में बनाई जा रही है कुछ साल में, और दुर्भाग्यपूर्ण है। पहले राजनीति में सत्ता से कुछ जाता था तो विपक्ष के व्यक्ति का भी सम्मान होता था। आज जो संस्कृति बना दी गई है, विपक्ष के व्यक्ति को या विपक्षी दल को वोट देने वाले व्यक्तियों को दुश्मन माना जाने लगा है। जैसे uttar pradesh की बात करें तो मुस्लिम को और यादव को मोटे तौर पर माना जाता है कि वो समाजवादी पार्टी के वोटर हैं। हाउस में मुख्यमंत्री जब बोलते हैं तो वो Akhilesh Yadav के को देखते हुए अतीक वाला मामला रहा हो, ऐसे बोलते हैं जैसे Akhilesh Yadav ने अपराध किया हो। बेसिकली वो मुसलमान और यादव के हर अपराध के लिए Akhilesh Yadav को व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी ठहराते हैं। तो कल जब Akhilesh Yadav की सरकार आएगी, कोई ठाकुर साहब अपराध करेंगे, आज अतीक के यहाँ बुलडोजर चला है, आज मुख्तार अंसारी के यहाँ चल रहे हैं, कल ब्रजेश सिंह के यहाँ चलेंगे, तब महाराज जी क्या कहेंगे? गोरखपुर के मठ में भी अगर ढूंढा जाएगा तो वहां भी कुछ ना कुछ अवैध निर्माण मिलेगा। अगर वहां बुलडोजर जाएगा तब कितना खराब लगेगा मुख्यमंत्री जी को। इसलिए कानून का पालन होना चाहिए। सत्रह तारीख को जो सुनवाई हो, सुप्रीम कोर्ट को नट सेल में साफ साफ शुद्ध बता देना चाहिए कि देश में कानून का राज है, कानून के हिसाब से कार्रवाई होगी। आप इस तरह से पॉलिटिकल हिसाब से बुलडोजर चलाएंगे तो उन अफसरों को नाप दिया जाएगा, एक आध को नाप देंगे सब सुधर जाएंगे। होना यह चाहिए जिसके, जैसे अरुण जी ने भी कहा, जिसके समय में बिल्डिंग बनी और जिसने बिना किसी कानून का पालन किए बिल्डिंग गिराई, ऐसे दो चार अफसरों को छांट के उन्हें सस्पेंड करके उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट कर दे तो पूरे देश में कानून का राज स्थापित हो जाएगा और सुप्रीम कोर्ट से लेकर लोअर कोर्ट तक सबकी इज्जत भी बनी रह जाएगी, बची रह जाएगी, बढ़ जाएगी। संजीव जी।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल।